हेलो एवरीवन, EXAM WARRIOR में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसे आप सभी को पता है कि हम लोग बिहार शिक्षक भर्ती को ध्यान में रखते हुए edu teria के प्रैक्टिस सेट को कर रहे हैं। इसके पहले के वीडियो हम इसके 10 सेट को कर चुके हैं। आज हम इसके सेट नंबर 11 के प्रश्नों को देखेंगे। और अगर आपने इसके पहले की वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, संथाल विद्रोह को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संथाल विद्रोह को हूल विद्रोह के नाम से जाना जाता है। ये संथाल विद्रोह हुआ कब था? तो 1855-56 में यह विद्रोह हुआ था। और इसके प्रमुख नेता की बात करें तो सिद्धो व कान्हू के नेतृत्व में यह विद्रोह हुआ था। अगला है, बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मीर जाफर जो है बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब था। ये बक्सर का युद्ध कब हुआ था? तो 1764 में यह युद्ध हुआ था। अगला है, सत्यशोधक समाज की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना हुई थी। किसने की थी? तो ज्योतिबा फुले ने की थी। आप ध्यान रखिएगा, ज्योतिबा फुले ने इसकी स्थापना की थी। ज्योतिबा फुले के बारे में एक चीज और पूछी जाती है, इनकी एक पुस्तक है गुलामगिरी, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। गुलामगिरी किसकी बुक है? तो ज्योतिबा फुले की। अगला है, इंडियन अनरेस्ट नामक पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, वेलेंटाइन चिरोल। इन्हें कहीं कहीं सिरोल मिलेगा आपको। किस, किसकी पुस्तक है? तो वेलेंटाइन सिरोल की पुस्तक है। अगर बात करें वेलेंटाइन सिरोल की, तो इन्होंने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक कहा था। आप इसको ध्यान रखिए, पूछा जाता है कि भारतीय अशांति का जनक बाल गंगाधर तिलक को किसने कहा था? तो वेलेंटाइन सिरोल ने कहा था। अगला है, गीता रहस्य नामक ग्रंथ के लेखक हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बाल गंगाधर तिलक की पुस्तक है गीता रहस्य। अगला है, किसने सर्वप्रथम भारत में प्रथम सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पुर्तगालियों ने सर्वप्रथम भारत में सामुद्रिक व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था। कहां पे? तो कोचीन में किया था। आप इसको भी ध्यान रखिएगा, कोचीन केरल में पहला व्यापारिक केंद्र स्थापित किया था पुर्तगालियों ने। अब पहला पुर्तगाली कौन था जो भारत आया था? तो 1498 में वास्को डिगामा जो है भारत आया था। अगला है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार एक महिला को अध्यक्ष चुना गया? ये कई बार आ चुका है, आप इसको ध्यान रखिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1917 के कलकत्ता अधिवेशन में। और ध्यान रखिए, पहली बार ये महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। कौन थी? Annie Besant. अगर इसमें पूछा जाए कि पहली भारतीय महिला कौन थी जो कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी, तो 1925 के कांग्रेस अधिवेशन जो कानपुर में हुआ था उसमें जो है सरोजिनी नायडू अध्यक्ष बनी थी। देखिए, दो टाइप से पूछा जाता है। अगर सिर्फ पूछा जाए पहली बार कौन महिला बनी थी तो एनी बेसेंट, अगर पहली भारतीय पूछा जाए तो सरोजिनी नायडू जो 1925 में कानपुर अधिवेशन में अध्यक्ष बनी थी। अगला है, परमहंस मंडली की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, दादोबा पांडुरंग के द्वारा परमहंस मंडली की स्थापना की गई थी। कि कब की गई थी? अठारह में इसकी स्थापना की गई थी महाराष्ट्र में। अगला है 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, किसने की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सुभाष चंद्र बोस ने 1938 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरपुरा अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ध्यान रखिए उस, उसके बाद उन्नीस सौ उनतालीस का जो अधिवेशन था त्रिपुरा अधिवेशन, उसमें अध्यक्ष अध्यक्ष पद को लेकर विवाद होने के कारण जो है इन्होंने सुभाष चंद्र बोस ने जो इस्तीफा दे दिया था कांग्रेस से, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला है निम्नलिखित में से किनके द्वारा जैन साहित्य कल्प सूत्र लिखा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भद्रबाहु के द्वारा लिखा गया है कल्प सूत्र। और ध्यान रखिए संस्कृत में लिखा है, इसमें इसमें तीर्थंकरों का के जीवन चरित्र का वर्णन मिलता है कल्प सूत्र में। अगला प्रश्न है सिकंदर के द्वारा भारत विजय का अभियान किस वर्ष किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। उस समय शासक कौन था? तो घनानंद के समय में। यह भी पूछा जाता है किसके समय में? तो घनानंद के समय में। अगला है उत्तर वैदिक काल में कर संग्रह किसके द्वारा किया जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी भागदूत नामक एक अधिकारी था, उसके द्वारा कर संग्रह किया जाता था। अगला है निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग ने द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया था बंगाल से। अगर बात करें तो लागू किसने किया था? तो लॉर्ड क्लाइव ने लागू किया था। कब लागू किया था? 1765 में। और इसने समाप्त कब किया था? 1772 में। आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला है हरिजन सेवक संघ के प्रथम अध्यक्ष थे, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी घनश्याम दास बिरला हरिजन सेवक संघ के प्रथम अध्यक्ष थे। अगर बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1932 में इसकी स्थापना हुई थी। अब पहले इसका नाम क्या था? तो इस पहले इसका नाम अस्पृश्यता निवारण संघ था। बाद में 1933 में इसका नाम बदलकर हरिजन सेवक संघ कर दिया गया था। और इसके जो है अध्यक्ष कौन थे? घनश्याम दास बिरला। और इसके सचिव कौन थे? अमृतलाल ठक्कर। अगला है निम्नलिखित में से किसने 1921 में अवध प्रांत में हुए एका आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मदारी पासी ने। अगला है तिलक स्वराज फंड की स्थापना निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी असहयोग आंदोलन के दौरान की गई थी तिलक स्वराज फंड की। किसने की थी इसकी स्थापना? तो महात्मा गांधी ने इसकी स्थापना की थी। कब की थी? 1921 में। आप इसको ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला है निम्नलिखित में से किस अधिनियम में भारतीय ईसाइयों तथा आंग्ल भारतीयों के प्रतिनिधित्व के लिए पृथक निर्वाचक मंडल बनाए जाने का प्रावधान किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, भारत शासन अधिनियम 1919 के तहत। ध्यान रखिए, अगर पूछा जाए संप्रदाय सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली कब शुरू गई, तब वो 1919 में है। ठीक है, इन दोनों आप कंफ्यूज मत होइएगा। अगला है, अभिनव भारत के किस सदस्य को बम बनाने की कला सिखाने सीखने के लिए पेरिस भेजा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, P N Bapat को ये बम बनाने के लिए इन्हें पेरिस भेजा गया था। बात करें अभिनव भारत की, तो इसकी स्थापना किसने की थी? तो दामोदर सावरकर ने की थी। अगला है, निम्नलिखित में से किस समिति का गठन देसी रियासतों के लिए किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बटलर समिति का गठन देसी रियासतों के लिए किया गया था। कब किया गया था? 1927 में। इसका उद्देश्य क्या था? भारत सरकार और भारतीय राज्यों के बीच संबंधों को बेहतर बनाना इसका उद्देश्य था। प्रश्न है, महात्मा गांधी द्वारा भारत में पहला आमरण अनशन प्रारंभ किया गया, कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सांप्रदायिक निर्णय के विरुद्ध में। कब किया था यह? 1932 में महात्मा गांधी ने पहला आमरण अनशन किया था। अगला है, राजा महेंद्र प्रताप ने किस वर्ष काबुल अफगानिस्तान में भारत की प्रथम सरकार का गठन किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाए 1915 में। अगला है, कल्लड़ की पुस्तक का नाम क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इनकी पुस्तक का नाम क्या है? राज तरंगड़ी। अगर पूछा जाए कि तो राज तरंगड़ी में ये किसमें कश्मीर का इतिहास है, ये पूछा गया है प्रश्न, आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला है, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कुंडल कुंडग्राम वैशाली में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। कब हुआ था? 540 ईसा पूर्व में इनका जन्म हुआ था। कहाँ पे? कुंडग्राम वैशाली में। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? तो चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में पावापुरी में इनकी मृत्यु हुई थी, आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में कौन सा संप्रदाय संगीत नृत्य का विरोध करता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नक्शबंदी। अगला है, निम्नलिखित में से किस शासक ने वातापी कोड की उपाधि धारण की थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नरसिंह वर्मन प्रथम। किसने? नरसिंह वर्मन प्रथम, ये पल्लव वंश का शासक था। और ध्यान रखिए, इसके बारे में पूछा जाता है कि महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो महाबलीपुरम मंदिर का निर्माण नरसिंह वर्मन प्रथम ने करवाया था। अगला है, शिवाजी और कछवाहा राजा जयसिंह के बीच पुरंदर की संधि कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कब हुई थी? 22 जून उन्नीस सौ, सॉरी, बाईस जून सोलह सौ पैंसठ में पुरंदर की संधि हुई थी। किसके बीच? शिवाजी और राजा जयसिंह के बीच हुई थी। अगला है, निम्न, निम्न में से किस मुगल सम्राटों ने स्वयं अपनी आत्मकथा लिखी? देख लेते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाबर एवं जहांगीर। बाबर की जो रचना है उसका क्या नाम है? बाबरनामा। और जहांगीर की आत्मकथा क्या नाम है इसकी? तुजुक ए जहांगीरी। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस शासक ने गुलरुखी नाम से कविताओं की रचना की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सिकंदर लोदी ने। ध्यान रखिए सिकंदर लोदी लोदी वंश का शासक था। कब से कब ये शासक था? तो चौदह से चौदह सौ नवासी से लेकर पंद्रह सौ सत्रह तक जो है ये शासक था। और इसने 1504 में, ध्यान रखिए पूछा जाता है, 1504 में आगरा शहर की स्थापना की थी। पूछा जाता है आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? तो सिकंदर लोदी ने की थी। अगला कह रहा है सूची वन और सूची टू को मिलान करें। एक तरफ हड़प्पा कालीन जो है स्थान दिए हैं और नदी दी है। तो हड़प्पा किस नदी के किनारे थी? तो रावी नदी के किनारे है। बनावली तो रंगोई, और मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के किनारे, और लोथल की बात करें तो ये वर्तमान में गुजरात में है, तो ये भोगवा नदी के किनारे। ठीक है, अगला प्रश्न है, आर्यों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य? ध्यान रखिए असत्य पूछा है। पहला कह रहा है आर्यों का मूल निवास स्थान यूरेशिया था जो आल्प्स पर्वत के पूर्वी क्षेत्र में पड़ता था, सही है। घोड़ घोड़ा आर्यों का प्रिय पशु था, ये भी सही है। आर्यों का मुख्य व्यवसाय कृषि था, ये गलत है। मुख्य व्यवसाय कृषि नहीं था, मुख्य व्यवसाय क्या था? पशुपालन, आप इसको ध्यान रखिएगा। और द्वितीय जो था वो कृषि था। आर्यों में सौदा की प्रथा प्रचलित थी एवं उनके निवास स्थान को सप्त सिंधु कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है, पंचेश्वर परियोजना किस किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत और नेपाल की यह परियोजना है। ध्यान रखिए भारत और नेपाल की कोसी परियोजना भी भारत और नेपाल के बीच में है। अगला है, रेणुका झील जो भारत में रामसर आर्द्रभूमि क्षेत्र के अंतर्गत आता है का संबंध किस राज्य से है? बेसिकली पूछा है रेणुका झील कहाँ पे है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश की झील है रेणुका झील। अगर बात करें हम रामसर आर्द्रभूमि की, तो जो आर्द्रभूमि दिवस का मनाया जाता है दो फरवरी को आर्द्रभूमि दिवस मनाया जाता है, आप इसको ध्यान रखिएगा। और वर्तमान में भारत में कुल कितने रामसर साइट हैं? तो पचहत्तर रामसर साइट हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किस ट्रॉफी का संबंध फुटबॉल खेल से नहीं है? इसमें ध्यान रखिए नहीं पूछा है तो किसका नहीं है? तो ऑप्शन ए मेयर्स कप का नहीं है। तो मेयर्स कप जो है किससे संबंधित है? तो ये मुक्केबाजी से संबंधित है। बाकी रोवर्स कप और डूरंड कप जो है ये फुटबॉल से संबंधित है। अगला कह रहा है ओलंपिक ध्वज को सर्वप्रथम किस वर्ष फहराया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1920 में ओलंपिक ध्वज को फहराया गया था। इसमें पांच जो है पांच रंग के छल्ले होते हैं। अगला है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा का, कांगेर घाटी छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ के एक राष्ट्रीय उद्यान को आप ध्यान रखिए, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? ये भी छत्तीसगढ़ में है। अगला है, विश्व वानिकी दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 21 मार्च को विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है। कुछ और दिन की बात करें तो 5 जून को क्या मनाया जाता है? तो 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? 22 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? विश्व जल दिवस मनाया जाता है 22 मार्च को। और 22 अप्रैल को कौन सा मनाया जाता है? तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को। अगर बात करें 22 मई को कौन सा मनाया जाता है? तो जैव विविधता दिवस, आप इसको ध्यान रखिए सीक्वेंस में है।
अगला प्रश्न है, किसी विषय को सीखने का मतलब है उसकी डैश को सीखना एवं उसकी डैश को सीखना। तो क्या होता है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, अवधारणाओं और विषय वस्तु को सीखना। अगला है, बच्चे अपनी मातृभाषा का प्रयोग करते हुए हिंदी भाषा की कक्षा में अपनी बात कहते हैं, यह क्या है? तो इसका राइट आंसर स्वाभाविक है क्योंकि मातृभाषा है। अगला है, बच्चों की लेखन क्षमता का आकलन करते समय आप सर्वाधिक महत्वपूर्ण किसे मानते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, विचार तत्व, क्योंकि उसमें कितना विचार है बच्चे का वो आप ध्यान देंगे, ना कि शुद्ध वर्तनी, सुंदर लेखन, व्याकरणिक ज्ञान। शुरू में ये नहीं ध्यान देते कि बच्चा क्या लिख पा रहा है वो आप ध्यान देंगे, उसके मन में क्या है। अगला है, बच्चे को लिखना सिखाने के लिए सबसे अधिक महत्वपूर्ण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, विचारों की अभिव्यक्ति। अभी मैंने बताया कि विचारों की अभिव्यक्ति ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला निजी रूप से विकसित रॉकेट नवंबर 2022 में लॉन्च किया गया, जिसका नाम है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, तो इसका नाम क्या है? विक्रम एस। ये ध्यान रखिए, पहला निजी रूप से विकसित रॉकेट है और इसके इसको विकसित किसने किया है? तो हैदराबाद की एक प्राइवेट कंपनी है, उसका नाम क्या है? स्काई रूट। स्काई रूट ने इस, स्काई रूट ने इसे विकसित किया है और इसे इसरो के लॉन्च पैड से लॉन्च किया गया है, श्री हरकोटा से। और इस मिशन को क्या नाम दिया गया है? तो इस मिशन का प्र, को प्रारंभ नाम दिया गया, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किसके अध्ययन हेतु तो चीन द्वारा पहला अंतरिक्ष आधारित टेलीस्कोप कुआफू वन लॉन्च किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सूर्य के अध्ययन के लिए चीन ने यह लॉन्च किया है। अगला है, गरुड़ सेवन युद्ध अभ्यास निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध अभ्यास है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किसके बीच होता है? तो ग, जो गरुड़ होता है ये भारत और फ्रांस की वायुसेना के बीच होता है। किसके बीच? भारत और फ्रांस की वायुसेना के बीच। फ्रांस और भारत और फ्रांस के बीच कुछ और युद्ध युद्ध अभ्यास होते हैं। एक तो वरुण हो गया, दूसरा हो गया क्या वरुण और कौन सी? तो शक्ति। ये तीन युद्ध आप ध्यान रखिए, गरुड़, वरुण और शक्ति भारत और फ्रांस के बीच होता है। अगला कह रहा है, हाल ही में की गई नियुक्तियों में निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ध्यान रखिए इसमें सुमेलित नहीं पूछा है। गिरधर अरमाने भारत के रक्षा सचिव हैं, सही है। और डॉक्टर के पी अश्विनी यूएनएचआरसी के में विशेष दूत के रूप में पहली महिला, भारतीय महिला है, ये भी सही है। अरुण गोयल भारत के चुनाव आयुक्त हैं, तो ये भी सही है। अगर आप बात करें इसके राइट आंसर की तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और हम बात करें चुनाव आयुक्त की, ठीक है, मुख्य चुनाव, वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो राजीव कुमार। कौन है? राजीव कुमार जो है मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। अगला है, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ध्यान रखिए, सही पूछा इसमें कह रहा है 11 से 30 अक्टूबर 2022 तक इसका आयोजन भारत में किया गया, तो ये सही है।
भारत के तीन राज्यों महाराष्ट्र, गोवा तथा उड़ीसा में इसका आयोजन किया गया, तो ये भी सही है। तीसरा कह रहा है न्यूजीलैंड ने कोलंबिया को हराकर यह खिताब जीता है, तो ये गलत है। न्यूजीलैंड नहीं होगा, स्पेन ने, स्पेन ने कोलंबिया को हराकर अपना खिताब जीता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, एक और दो, दो सही है। अगला है भ्रूण किसमें पाया जाता है, तो इसका राइट आंसर जो भ्रूण होता है वो बीज में पाया जाता है। अगला है प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया में एमआरएनए का कार्य क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रोटीन के संश्लेषण के लिए एक टेम्पलेट के रूप में कार्य करना जो है एमआरएनए का कार्य होता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा वायरस की विशेषता नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, सेलुलर संरचना जो है ये वायरस की विशेषता नहीं है। अगला है जनसंख्या में आनुवंशिक विभिन्नता का अंतिम स्रोत क्या है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्परिवर्तन जो है जनसंख्या में आनुवंशिक विभिन्नता का अंतिम स्रोत है। अगला प्रश्न है थायराइड ग्रंथि में विकृति किसकी कमी के कारण होती है, तो आप सभी को पता है ऑप्शन सी आयोडीन। आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो घेघा रोग होता है। अगला है इंसुलिन है, इंसुलिन क्या है, तो इंसुलिन जो होता है ये प्रोटीन है, ध्यान रखिए किससे स्रावित होता है, तो अग्नाशय से स्रावित होता है, ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। अगला है मांसपेशियों में दर्द के उपचार में उपयोग किए जाने वाला विकिरण है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इंफ्रारेड, ये मांसपेशियों में दर्द के उपचार में प्रयोग किया जाता है इसका। और क्या अगला है ओंकोजीन संबंधित है, तो ओंकोजीन किससे संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कर्क रोग से संबंधित है, ये जीन है जिसमें कैंसर उत्पन्न करने की क्षमता होती है। अगला है यूकैरियोटिक कोशिका में हानिकारक पदार्थों को डिटॉक्स करने के लिए कौन सा अंग उत्तरदायी होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पेरोक्सीसोम। अगला है दस के साथ छह कारक को इंगित करने के लिए उपयुक्त उपसर्ग क्या है, यानी दो दस का छह तो इसे क्या कहा जाता है, उसे मेगा कहा जाता है। अगला है थर्मामीटर और थर्मोस्टेट में क्या अंतर है, ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, थर्मामीटर तापमान को मापता है जबकि थर्मोस्टेट तापमान को नियंत्रित करता है। आप इसको ध्यान रखिएगा, थर्मोस्टेट जैसे आप रेफ्रिजरेटर वगैरह में लगता है वो तापमान को कंट्रोल करता है। अगला है निम्नलिखित में से वह घटना क्या है जिसके कारण तरंगे एक छोटे छिद्र से गुजरने के बाद फैल जाती हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विवर्तन। छोटे छिद्र से जब प्रकाश गुजरता है तो फैल जाता है, उसे क्या कहा जाता है, विवर्तन। अगला है ठोस के माध्यम से ध्वनि संचरण की प्रक्रिया क्या कहलाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रवाहकत्व, ठीक है, और किस विधि से, चालन विधि से। अगला है निम्न में से कौन सी अनुचुंबकीय पदार्थ है, अनुचुंबकीय पदार्थ कौन सा है, एल्युमिनियम है। गॉड पार्टिकल है, गॉड पार्टिकल क्या कौन सा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हिग्स बोसॉन जो है गॉड पार्टिकल है।
अगला है, रेडियो तरंगों की खोज का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, हेनरिक हर्ट्ज ने रेडियो तरंगों की खोज की थी। अगला है, घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः होता है, तो कौन क्या क्या होता है? एक तो प्रोपेन और ब्यूटेन तो होता ही है और मरकप्टेन होता है, तीनों होता है। ध्यान रखिए क्या होता है मरकप्टेन, ये किस लिए होता है? ये क्योंकि ये गंध के लिए होता है, ठीक है, क्योंकि जो ब्यूटेन और प्रोपेन ये गंधहीन होते हैं और इसमें गंध के लिए कौन सा होता है? मरकप्टेन होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन की खोज निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, J J Thomson ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी। और बात करें प्रोटॉन की खोज किसने की, तो रदरफोर्ड ने किया था, और न्यूट्रॉन की तो चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। अगला है, रेत और नेप्थलीन के मिश्रण को किसके द्वारा अलग किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ऊर्ध्वपातन के द्वारा रेत और नेप्थलीन को अलग किया जा सकता है। अगला है, किसमें किसने shining Sikh youth of India नामक पुस्तक का विमोचन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, राज, राजनाथ सिंह ने shining Sikh youth of India पुस्तक का विमोचन किया है। और किसकी पुस्तक है? तो डॉक्टर प्रभलीन सिंह की लेखक है, आप इसको ध्यान रखिए, डॉक्टर प्रभलीन सिंह की यह पुस्तक है। अगला है, निम्न में से किस किरण का वेग प्रकाश के वेग के लगभग बराबर होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गामा किरण का वेग जो होता है प्रकाश के वेग के बराबर होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन नाइट्रोजनी उर्वरक का उदाहरण है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कैल्शियम साइनामाइड। अगला है, नाइट्रिक अम्ल के उपयोग के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी सोना एवं सिल्वर को शुद्ध करने में, डायनामाइट के निर्माण में, उर्वरक के निर्माण में नाइट्रिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है, ऑक्सीजन अनुपस्थित होता है, तो ऑक्सीजन किसमें अनुपस्थित होता है? तो केरोसिन में ऑक्सीजन अनुपस्थित होता है। अगला है, पेट्रोलियम में निम्न में से क्या मिलाने से इंजन के ऑक्टेन संख्या बढ़ाई जा सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, टेट्रा इथाइल मिलाने से पेट्रोल में इंजन के ऑक्टेन संख्या बढ़ाई जा सकती है। अगला है, पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत किसका निर्माण किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पंचायत समिति, ग्राम पंचायत और जिला पंचायत, तीनों, यानी त्रिस्तरीय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। अगर बात करें त्रिस्तरीय तो किसने दिया था? तो ये बलवंत राय मेहता समिति ने यह दिया था। अगर बात करें पहला जो है पंचायती राज व्यवस्था कहाँ लागू हुई थी? तो राजस्थान के नागौर जिले में। अगला है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को भारतीय संविधान में शामिल किए जाने का उद्देश्य क्या है? यानी जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र प्रजातंत्र को स्थापित करना। और ये जो डीपीएसपी है ये किस संविधान के किस भाग में है? तो भाग चार में, अनुच्छेद क्या है? छत्तीस से लेके इक्यावन। और ये किस देश से लिया है गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है, ये भी पूछा जाता है, आप इसको ध्यान रखिएगा।
अगला है, किसी यदि किसी वस्तु की मात्रा को बदल दिया जाए तो उसमें क्या नहीं परिवर्तित होगा? तो द्रव्यमान परिवर्तन हो जाता है, भार परिवर्तन होगा, आयतन भी हो जाता है। उसका राइट आंसर ऑप्शन डी, घनत्व जो है परिवर्तन। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक परिभाषित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो किसमें है? तो आर्टिकल 110 में है। आप ध्यान रखिए, धन विधेयक जो है पहले लोकसभा में पेश किया जाता है और राष्ट्रपति के अनुमति इसके लिया जाता है सबसे पहले, और इसमें इस, इस विधेयक के लिए संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती, आप इसको भी ध्यान रखिए। अगला है, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अंतराल हो सकता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छह महीने। ये कई बार कई सेट में आ चुका है ये। अगला है, निम्नलिखित में से किसे संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बी एन राय को संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया। बात करें संविधान सभा की, तो संविधान सभा का गठन किस किसके तहत हुआ था? तो कैबिनेट मिशन के तहत। और कैबिनेट मिशन कब आया था? तो 1946 में कैबिनेट मिशन आया था। और संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 को पहली बैठक हुई थी। और उस समय उसके अध्यक्ष कौन बनाए गए थे? तो सच्चिदानंद सिन्हा, जो अस्थायी अध्यक्ष थे। और दूसरी बैठक कब हुई थी? तो 11 दिसंबर 1946 को। और इसमें जो है अस्थायी सदस्य किसे बनाया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। अगला है, संविधान के किस अनुसूची में कर एवं शुल्क लगाने का प्रावधान किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संविधान के सातवीं अनुसूची में। टोटल कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो 12 अनुसूचियां हैं वर्तमान में। अगला है, एक सौ चारवें संविधान संशोधन के तहत निम्न में से कौन सा वर्ग समूह जुड़ा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन ए और बी दोनों। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। अनुसूचित और जन इनके जो है आरक्षण से संबंधित है, आरक्षण को 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया है। अगला है, और ये कब आया था? तो ये 2019 में आया था। अगला कह रहा है, शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार अंतिम रूप से कब बना? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शिक्षा का अधिकार अधिनियम जब आया था 2009 में, और ये पारित कब हुआ था? 2010 में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2010। अगला है, निम्न में से किस संविधान संशोधन द्वारा संसद को यह अधिकार दिया गया कि वह संविधान के किसी भी हिस्से का संशोधन कर सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चौबीसवां संविधान संशोधन। यह कब हुआ था? 1971 में। और ध्यान रखिए, जो ये संविधान संशोधन है इस, इसका अधिकार किसे प्राप्त है? तो संसद को यह प्राप्त है। अगला है, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना का आधार क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हेरा, हेराड डोमर मॉडल पे पहली पंचवर्षीय योजना आधारित थी। और यह कब चली थी? तो उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक पहली पंचवर्षीय योजना चली थी। और दूसरे पंचवर्षीय बात करें तो ये किस मॉडल पे थी? तो महालनोबिस मॉडल पे थी। अगला है, बैंक दर का आशा है, तो बैंक दर क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा केंद्रीय बैंक द्वारा ली जाने वाली आधिकारिक ब्याज। यानी केंद्रीय बैंक यानी आरबीआई जो होता है वो जो घरेलू बैंक होती है उन्हें जिस दर पर लोन देता है उसे क्या कहा जाता है? बैंक दर। अगला है, अंतरराष्ट्रीय कृषि विकास कोष की स्थापना कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ऑप्शन ए 1977 में अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष की स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर है। अगला है, केंद्रीय बजट 2023 में घोषित घोषित पीएम विकास योजना के लाभार्थी कौन है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी, कारीगर इसके लाभार्थी हैं। अगला प्रश्न है, गरीबी में कमी और विकास सुविधा किस संस्थान का एक प्रभाग है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अंतरराष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ का प्रभाग है। बात करें अगर आईएमएफ की तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1944 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय कहाँ है? तो वाशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है। अगला है, निम्नलिखित में से सबसे पहले पनबिजली शक्ति केंद्र भारत में कहाँ प्रारंभ हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शिव समुद्रम। शिव समुद्रम कहाँ है? तो कर्नाटक में। और यह किस नदी पर है? तो कावेरी नदी पर यह जल विद्युत परियोजना है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला है, भारत में सर्वाधिक कोयला उत्पादक अग्रणी तीन राज्य निम्नलिखित में से कौन से हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए छत्तीसगढ़, झारखंड और उड़ीसा। सबसे ज्यादा उत्पादन कहाँ होता है? तो छत्तीसगढ़। अगर पूछा जाए तो कोयला का सबसे ज्यादा भंडारण कहाँ है? तो उसका राइट आंसर हो जाएगा झारखंड। अगला, निम्नलिखित में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सौर ऊर्जा। अगला है, निम्नलिखित में से भारत पाकिस्तान बगलिहार परियोजना किस नदी पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चिनाब नदी पे। और किसके बीच में है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच में यह परियोजना है। और बात करें चिनाब चिनाब नदी की, तो यह कहां से निकलती है? तो बारालाचा दर्रा से यह निकलती है। अगला है, बेल पहाड़ी, तिलैया और मैथान बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बराकर नदी। बात करें अगर हम बराकर नदी की, तो ये दामोदर नदी की जो है सहायक नदी है। और ये कहां से निकलती है? तो छोटा नागपुर पठार से यह निकलती है। अगला है, निम्नलिखित में से माही नदी पर कौन सी परियोजना स्थापित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वन कवोरी बांध और कदाना बांध, ये माही नदी पर है। अगला प्रश्न है, भारत में कौन से दो राज्य जो मयूराक्षी परियोजना लाभान्वित करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल और झारखंड के बीच में है मयूराक्षी परियोजना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कल्पोंग जल विद्युत परियोजना कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अंडमान निकोबार में यह जल विद्युत परियोजना स्थित है। कौन सी? कल्पोंग जल विद्युत परियोजना। अगला प्रश्न है, मंगोलाइड प्रजाति भारत के निम्नलिखित में से किस हिस्से में पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सिक्किम में भी पाए जाते हैं और असम में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ए और बी दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रेल परिवहन द्वारा मैत्री एक्सप्रेस की दो देशों के बीच चलाया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी भारत और बांग्लादेश के बीच में है मैत्री एक्सप्रेस। अगला है, भारत में सूती वस्त्रों की राजधानी के नाम से जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंबई को भारत की सूती वस्त्रों की राजधानी कहा जाता है। अगला है, भारत में पाए जाने वाले सदाबहार एवं पतझड़ वन कितने ऊंचाई के बीच पाया जाता है? ये पिछले भी आज प्रैक्टिस सेट में आ चुका है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1500 से 2000 मीटर। अगला है, गोदावरी नदी के किनारे बसे नगर निम्नलिखित में से कौन है? तो देख लेते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नासिक, निजामाबाद और राजमुंद्री जो है ये गोदावरी नदी के किनारे बसे हुए हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महानदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है। अगर बात करें बंगाल का शोक, बिहार का शोक किसे कहा जाता है? तो कोसी नदी को। और बंगाल का शोक कहा किसे कहा जाता है? तो दामोदर नदी को कहा जाता है। और महानदी की बात करें तो इस पे बांध है हीराकुंड बांध, पूछा जाता है हीराकुंड बांध किस नदी पर है? तो महानदी पर है। अगला प्रश्न है, विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट माउंट एवरेस्ट हिमालय के किस भाग में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हिमालय के बृहद हिमालय में है ये माउंट एवरेस्ट। और इसकी ऊंचाई कितनी है? 8848, कहीं कहीं आपको 8850 भी मिलेगा। और यह कहाँ पे है? तो नेपाल में है। और इसे नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो सागर माथा के नाम से जाना जाता है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा, सागर माथा के नाम से जाना जाता है माउंट एवरेस्ट को। दोस्तों सूची वन एवं सूची टू को सुमेलित करें। एक तरफ हड़प्पा कालीन स्थल दिए हैं और दूसरी तरफ नदी दी है, तो मिलान करना है। देखते हैं धौलावीरा का संबंध किस नदी से है? तो लूनी नदी से है। तो धौलावीरा वर्तमान में किस राज्य में है? तो गुजरात राज्य में है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। रोपड़, रोपड़ का संबंध किस नदी से है? तो सतलज नदी से। रोपड़ वर्तमान में किस राज्य में है? तो पंजाब राज्य में है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। रंगपुर का संबंध किस नदी से है? तो भादर, यहाँ मादर लिखा, भादर होना चाहिए, भादर नदी के किनारे है। और रंगपुर कहाँ है वर्तमान में? तो गुजरात राज्य में, आप इसको भी ध्यान रखिए। कालीबंगा का संबंध किस नदी से है? तो घग्गर नदी। और कालीबंगा किस राज्य में है? तो राजस्थान में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बुक में ऑप्शन बी दिया है, आप इसको ध्यान रखिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला है, वैदिक संस्कृति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? ध्यान रखिए असत्य पूछा है, ठीक है, इसको, इसको आप जरूर ध्यान दिया करिए। और पहला कह रहा है ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर कहा जाता है, तो ये सही है। इस काल में अयस शब्द का प्रयोग तांबे या कांसे के लिए किया जाता है, ये भी सही है। ध्यान रखिए डायरेक्ट पूछ लिया जाता है अयस शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, तो तांबे या कांसे के लिए किया गया था। और दस राग युद्ध पुरुषनी नदी के तट पर हुआ था, ये भी सही है। और ये जो पुरुषनी नदी है इसको वर्तमान में किस नदी के नाम से जानते हैं? तो रावी नदी के नाम से, ये भी ध्यान रखिए आप। और इस काल में परिवार मातृ सत्तात्मक था, तो ये गलत हो जाएगा। परिवार मातृ सत्तात्मक ना होकर बल्कि पितृ सत्तात्मक था, लेकिन इसमें महिलाओं को जो है समान सम्मान प्राप्त था। बात करें अगर जो इसमें परिवार का मुखिया होता था उसे क्या कहा जाता है? कुलूप कहा जाता है। परिवार का मुखिया को पिता होता था और उसे क्या कहा जाता है? कुलूप कहा जाता था। अगला है, भारतीय इतिहास में प्रसिद्ध ऐहोल अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है ऐहोल अभिलेख। इस अभिलेख में हर्षवर्धन एवं पुलकेशिन द्वितीय के युद्ध का वर्णन मिलता है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। और उस युद्ध में जो है हर्षवर्धन पराजित हुआ था। अलग गुप्त काल में विष्ट का संबंध निम्नलिखित में से किससे था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बेगार। यानी विष्ट को, विष्ट का अर्थ होता है जबरन मजदूरी, जिसे जब, जिससे जबरन मजदूरी करवाया जाता था उसे विष्ट कहा जाता था। विष्ट को कर के बदले श्रम करना पड़ता था, आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला है, वर्धन राजवंश के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रभाकर वर्धन जो है वर्धन राजवंश के संस्थापक थे। वर्धन राजवंश को और किस नाम से जाना जाता है? पुष्यभूति वंश के नाम से जाना जाता है। और एक इसमें एक और पूछा जाता है इनकी राजधानी क्या थी, तो हमेशा पूछा जाता है ये थानेश्वर जो है वर्धन वंश की राजधानी क्या थी? थानेश्वर। अगला है, निम्नलिखित में से किसने हृदय गर्भ नामक अनुष्ठान किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दंत दुर्ग। दंत दुर्ग कौन था? तो ये राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक था। पूछा जाता है राष्ट्रकूट वंश का की भाषा क्या थी? तो कन्नड़। और राजधानी क्या थी? मान्यखेत। अगला प्रश्न है, बुद्ध की प्राचीनतम प्रतिमा किस शैली में प्राप्त होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गंधार शैली में। बात करें अगर गंधार शैली की, तो इस शैली को इंडो ग्रीक या ग्रीक बुद्धिस्ट शैली भी कहा जाता है और इसका सर्वाधिक विकास कुषाण वंश में हुआ था, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला है, भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत में लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रामानंद को। रामानंद कौन थे? ये कबीर के गुरु थे। अगला है, दिल्ली सल्तनत का पहला अफगान शासक कौन था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बहलोल लोदी। बहलोल लोदी कौन था? ये तो लोदी वंश का संस्थापक था। इसने इसके कार्यकाल की बात करें तो चौदह सौ इक्यावन से लेकर चौदह सौ नवासी, ठीक है। और बात करें लोधी वंश के कार्यकाल की तो चौदह सौ इक्यावन से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक जो है लोधी वंश का शासक। दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर और कमेंट भी करें। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगला प्रश्न है, पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में तालीकोटा का युद्ध किसके बीच हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के बीच हुआ था तालीकोटा का युद्ध। और कब हुआ था? पंद्रह सौ पैंसठ में। ध्यान रखिए इसे राक्षसी तंगड़ी का युद्ध या बन्नी हट्टी का युद्ध भी कहा जाता है इसे। अगला प्रश्न है, मोडी लिपि का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मराठों द्वारा मोडी लिपि का प्रयोग किया जाता था। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद सेना नौगठन से संबंधित था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पील आयोग। और यह कब आया था? अठारह सौ सत्तावन में। इसका उद्देश्य क्या था? तो सैन्य व्यवस्था में परिवर्तन लाने के लिए यह लाया गया था और इसके अध्यक्ष थे जोनाथन पील। अगला प्रश्न है, सिंह बोगा की पूजा किस जनजाति आंदोलन से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मुंडा विद्रोह से संबंधित है। और ये सिंह बोगा जो है ये सूर्य को जो, जो आदिवासी समुदाय था वो सूर्य को सिंह बोजा के रूप में पूजते थे। बात करें अगर मुंडा विद्रोह की, तो मुंडा विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो बिरसा मुंडा ने। अगला प्रश्न है, दिगंबर एवं विष्णु विश्वास ने किस आंदोलन का नेतृत्व किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नील विद्रोह का। और नील विद्रोह कब हुआ था? अठारह सौ उनसठ साठ में यह विद्रोह हुआ था। और इसका वर्णन दीन बंधु की एक नाटक था नील दर्पण, आप इसको ध्यान रखिए किसका है ये, दीन बंधु की, उसमें इसका वर्णन मिलता है। अगला प्रश्न है, विधवाओं की पुनर्विवाह अधिनियम का आंदोलन किसने किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ईश्वर चंद्र विद्यासागर। और बात करें विधवा पुनर्विवाह जो अधिनियम वो कब आया था? तो 1856 में पूछा जाता है ये, और किसके समय में? तो लॉर्ड कैनिंग के समय में यह एक्ट आया था। अगला प्रश्न है, इंडिया इंडियन अनरेस्ट नामक पुस्तक की रचना किसके द्वारा की गई थी? यह कल भी आया था प्रश्न, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वेलेंटाइन सिरोल या चिरोल। ठीक है, और बात करें अगर वेलेंटाइन चिरोल को, तो ये, ये बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का दूत कहा था। इन्होंने बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का दूत कहा था। अगला प्रश्न है, सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा भारत संघ का गठन कब किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1876 में। किसके द्वारा? सुरेंद्र नाथ बनर्जी के द्वारा भारत संघ, और इसी को इंडियन एसोसिएशन भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भवानी मंदिर पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वरींद्र कुमार घोष। अगला प्रश्न है, सॉन्ग ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सरोजिनी नायडू। बात करें अगर सरोजिनी नायडू की, तो ये प्रथम भारतीय महिला थी जो कांग्रेस की अध्यक्ष बनी थी। कब? 1925 के कानपुर अधिवेशन में। आप इसको ध्यान रखिएगा, ये प्रथम भारतीय महिला थी और ये प्रथम भारत महिला राज्यपाल भी हैं, आप इसको ध्यान रखिए। प्रथम महिला राज्यपाल कौन है? तो सरोजिनी नायडू। कब, किसकी बनी थी? उत्तर प्रदेश। अगला है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में वंदे मातरम का गायन पहली बार हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अठारह सौ छियानवे के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम का गायन किया गया था। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो रहमतुल्लाह एम सयानी ने इसकी अध्यक्षता की थी। और ये कहाँ हुआ था? कलकत्ता में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया? ये पिछले भी प्रैक्टिस सेट में आ चुका है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वारेन हेस्टिंग्स ने द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त किया था बंगाल से। ये कब समाप्त किया था? 1772 में। और लागू किसने किया था? तो लॉर्ड क्लाइव ने 1765 में से बंगाल में लागू किया था। अगला प्रश्न है, गांधी जी किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका गए थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ तिरानवे में। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना इंपॉर्टेंट है कि वापस कब आए थे। तो वापस आए थे 9 जनवरी 1915 को वापस आए थे, और इसी दिन 9 जनवरी को इसलिए जो है भारत, प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगला है, कांग्रेस के किस अधिवेशन में कांग्रेस के सदस्यों को खादी वस्त्र पहनना अनिवार्य कर दिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कांग्रेस के 1926 के अधिवेशन में। कहां पे हुआ था? तो गुवाहाटी में यह अधिवेशन हुआ था। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो श्रीनिवासन अयंगर ने इसकी अध्यक्षता की थी। अगला प्रश्न है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने किसे पाकिस्तान का जन्मदाता माना है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड मिंटो द्वितीय को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने पाकिस्तान का जन्मदाता माना है। इसके कार्यकाल की बात करें तो 1905 से लेकर 1910 तक ये भारत का वायसराय था।
और इसी के समय में 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना भी हुई थी, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, शहीद भगत सिंह का स्मारक कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फिरोजपुर। वर्तमान में कहाँ है? तो पाकिस्तान में है, यहाँ इनका स्मारक स्थित है। और बात करें भगत सिंह की फांसी कब दी गई थी? तो भगत सिंह को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, किस महिला क्रांतिकारी ने दीक्षांत समारोह में अपनी उपाधि ग्रहण करते समय अंग्रेज गवर्नर पर गोली चलाई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बीना दास। और बीना दास 1932 में कलकत्ता विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में कुलपति सर स्टैनली जैक्सन पर गोली चलाई थी, जो बच गए थे। अगला प्रश्न है, धर्षणा नामक गोदाम पर घटित घटना का लोमहर्ष विवरण किस विदेशी पत्रकार ने प्रस्तुत किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वेब मिलर ने। और ये जो धर्षणा ये घटना थी ये कब हुई थी? तो 1930 में हुई थी और इसका नेतृत्व किसने किया था? तो सरोजनी नायडू ने किया था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चितरंजन दास। ध्यान रखिए, सुभाष चंद्र बोस जो है पहले गांधी से प्रभावित थे, लेकिन बाद में चितरंजन दास को अपना राजनीतिक गुरु मान लिए थे। और महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले। अगला प्रश्न है, वर्ष 1912 में कांग्रेस का 27वां अधिवेशन बांकीपुर पटना में आयोजित किया गया, इसके अध्यक्ष थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी रंगनाथ सिंह माधोलकर। ध्यान रखिए, बिहार में कांग्रेस का पहला अधिवेशन था, कहाँ पे? बांकीपुर में, और ये कांग्रेस का 27वां अधिवेशन था और 1912 में ये पूछा जाता है, ध्यान रखिए इसको। अगला प्रश्न है, अशोक के किस शिलालेख में पशुबल की निंदा की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अशोक के पहले शिलालेख में पशुबल की निंदा की गई थी। और किस अभिलेख में जो है कलिंग विजय का वर्णन मिलता है? तो तेरहवें अभिलेख में, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पहली कक्षा में डैश भी लिखने के अंतर्गत आता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चित्र बनाना जो होता है वो पहली कक्षा में लिखने के अंतर्गत आता है। अगला प्रश्न है, आकलन की प्रक्रिया में केवल बच्चों की क्षमताओं का आकलन नहीं होता, बल्कि शिक्षण की शिक्षण प्रक्रिया का भी आकलन होता है। यह विचार निराधार है, आंशिकता, अंशतः सही है, पूर्णता सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पूर्णता सही है। किताब में ऑप्शन बी दिया, भी दिया है, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी डैश व डैश का अभिन्न अंग है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सभ्यता संस्कृत। बहुभाषिकता हमारी पहचान भी है और हमारी सभ्यता और वह संस्कृत का अभिन्न अंग भी है। अगला प्रश्न है, वाई के अलग समिति का संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गरीबी से संबंधित है वाई के अलग समिति। और गरीबी से संबंधित कुछ और समिति की बात करें तो लकड़वाला समिति, तेंदुलकर समिति भी गरीबी से संबंधित है। अगला प्रश्न है, सीमा सुरक्षा बल की स्थापना किस वर्ष की गई थी, यानी बीएसएफ की स्थापना कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 1965 में। 1 दिसंबर 1965 की इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अगला प्रश्न है, भारतीय दलहन शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कानपुर में भारतीय दलहन शोध संस्थान स्थित है। और ध्यान रखिए कानपुर में ही चीनी तकनीकी संस्थान भी स्थित है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1938 में राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन किया गया था और इसके प्रमुख कौन बने थे? तो जवाहरलाल नेहरू। अगला प्रश्न है, दुर्गापुर इस्पात कारखाना की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान? ये कई बार सेट में आ चुका है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन किसमें की गई थी? तो, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दूसरी पंचवर्षीय योजना में। और दूसरी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पे थी? महालनोबिस मॉडल पे थी। या दुर्गापुर, ये आप इसको ध्यान रखिए, दुर्गापुर कहाँ पे है? तो पश्चिम बंगाल में है। और ये किसकी सहायता से बना बनाया था बना था? तो ब्रिटेन की सहायता से, ये भी पूछा जाता है, आप ध्यान रखिएगा। और दूसरी पंचवर्षीय योजना में भी ही भिलाई राउरकेला का भी स्थापना हुआ था। भिलाई कहाँ है? तो छत्तीसगढ़ में। और भिलाई किसकी सहायता से? तो रूस की सहायता से। और राउरकेला कहाँ? तो उड़ीसा में। किसकी सहायता? तो जर्मनी की सहायता से। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका मुख्यालय हैदराबाद में स्थित है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 1999 में इसकी स्थापना हुई थी। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो देवाशीष पांडा इसके अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है, विश्व ओजोन दिवस प्रतिवर्ष किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है। बात करें अगर ओजोन की, तो ओजोन किस परत में पाया जाता है? तो समताप मंडल में, ठीक है। और मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है ओजोन परत से के संरक्षण से संबंधित है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारत के निर्वाचन आयोग ने निम्नलिखित में से किसे बिहार के लिए अपना स्टेट आइकन नियुक्त किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मैथिली ठाकुर की। बात करेगा निर्वाचन आयोग की, तो वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो राजीव कुमार। और निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई थी? 25 जनवरी 1950 की इसकी स्थापना हुई थी, इसलिए 25 जनवरी को मतदाता दिवस भी मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस राज्य में जानवरों के लिए भारत की पहली इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यानी आईवीएफ मोबाइल यूनिट का उद्घाटन किया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गुजरात में। पुरुषोत्तम रूपाला कौन से मंत्री हैं? तो मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री हैं पुरुषोत्तम रूपाला जी। अगला प्रश्न है, छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से कहीं नहीं। तो इसका आयोजन कर्नाटक में किया गया था, लेकिन कर्नाटक में कहाँ पे? हुबली धारवाड़ में, मैसूर में नहीं, हुबली धारवाड़ में इसका आयोजन किया गया था 12 से 16 जनवरी के बीच में। और इसकी थीम क्या थी? विकसित युवा विकसित भारत।
अगला प्रश्न है, हाल ही में जो जोशीमठ क्षेत्र में भूधसाव और विभिन्न भवनों में दरारों का पता चलने के कारण इसे आपदा प्रवण क्षेत्र घोषित किया गया, या किस राज्य में या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? बेसिकली पूछा गया जोशीमठ किस राज्य में है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड राज्य में है, यानी उत्तराखंड के चमोली जिले में है ये जोशीमठ। अगला प्रश्न है, लद्दाख के सुदूर इलाकों में बच्चों की मदद करने के उद्देश्य से निम्नलिखित में से किसके द्वारा ऑपरेशन सद्भावना की शुरुआत की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑपरेशन सद्भावना की शुरुआत किसके द्वारा की गई? तो भारतीय सेना के द्वारा। अगला प्रश्न है, पौधे का कौन सा भाग फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पर्ण जो होता है ये पौधे का का भाग है, ये फूल बनने का उद्दीपन ग्रहण करता है। अगला प्रश्न है, यकृत एवं मांसपेशियों में ऊर्जा जमा होती है। यकृत और मांसपेशियों में ऊर्जा कहाँ जमा होती है? तो ग्लाइकोजन के रूप में जमा होती है। ध्यान रखिए, ग्लाइकोजन के रूप में यह ऊर्जा जो है जमा होती है। अगला प्रश्न है, मेंडल के आनुवंशिकता का सिद्धांत किस पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लैंगिक जनन। और मेंडल ने ये जो आनुवंशिकता का जो प्रयोग किया था किस पे किया था? तो मटर पे किया था, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, लौंग एक मसाला पौधों के किस भाग से प्राप्त होता है? लौंग जो होता है किससे प्राप्त होता है? फूल की कली से प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सभी कार्बनिक यौगिक में मिलता है? तो इसका राइट आंसर कार्बनिक यौगिक बात करें तो क्या मिलता है इसमें? Option A carbon. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है यानी उत्पन्न होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इंसुलिन का जो है स्रावण कहां से होता है? अग्नाशय से। और इंसुलिन जो है ये ब्लड शुगर को कंट्रोल भी करता है, आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, पार्किंसन रोग से संबंधित उपचार के विकास के लिए निम्न में से किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अरविंद कार्लसन को जो है पूरा नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। अगला प्रश्न है, संवहनी पौधों में पानी नीचे से ऊपर किसके माध्यम से जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जाइलम, जा से जाइलम, जा से जल, आप इसको ध्यान रखिएगा, जाइलम से जो है ऊपर जाता है। अगर बात करें खनिज लवण यानी भोजन तो फ्लोएम हो जाएगा। अगला प्रश्न है, रंध्रों के खुलने और बंद होने के नियमन में कौन सा हार्मोन शामिल होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सबसिड सबसिड एसिड, और ये पादप हार्मोन्स है, इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस राशि का मात्रक नहीं, नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाए विकृति का जो है मात्रक नहीं है, और ये जो है बीमाहीन राशि है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ विरूपण के प्रतिरोध का माप करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तन्य शक्ति भी होता है, कठोरता भी, प्रत्यास्था भी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से अधिक। अगला प्रश्न है, एक पिंड का वजन होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ध्रुव ध्रुवों पर जो है अधिकतम वजन होता है। अगर आप बात करें न्यूनतम कहाँ पे होता है तो भूमध्य रेखा पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा थर्मल विस्तार का उदाहरण है? तो देखते हैं क्या थर्मल विस्तार यानी ताप विस्तार का उदाहरण है। हवा से भरे जाने पर एक गुब्बारा फैलता है, सही है, ताप का विस्तार होता है। एक धातु की छड़ गर्म होने पर फैलती है, ये भी सही है, यानी एक सिरे को गर्म करते हैं दूसरा भी सिरा गर्म हो जाता है। अगला प्रश्न, गर्म होने पर एक गर्म होने पर एक तरफ उबलता है, सही है, ये भी सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एक से अधिक। अगला प्रश्न है, लेंस की क्षमता मापी जाती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, इसका, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी डायोप्टर से नापी जाती है लेंस की क्षमता। अगला प्रश्न है, ध्वनि तरंग की मौलिक आवृत्ति होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी लहर की सबसे कम आवृत्ति घटक। अगला है, फोटोवोल्टिक सेल का मुख्य लाभ क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यह सूर्य के प्रकाश को बिजली में परिवर्तित करने में बहुत कुशल होता है। फोटोवोल्टिक जो होता है ये अर्धचालक होता है और ये बेसिकली सौर ऊर्जा वगैरह में प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, साबुन और ग्रीस, यहाँ देखो ग्रीस होना चाहिए, साबुन और ग्रीस को निम्न में से किस विधि द्वारा हटाया जा सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पायसीकरण द्वारा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन गलत है, यानी किसी में गलत पूछा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सभी तत्व के परमाणुओं में न्यूट्रॉनों की संख्या हमेशा समान होती है, समान नहीं, समान नहीं होती है। अगला प्रश्न है, पुलिस द्वारा नशे में गाड़ी चलाने वाले सांस की जांच के लिए फिल्टर पेपर पर क्या होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पोटेशियम डाइक्रोमेट और सल्फ्यूरिक अम्ल होता है। अगला प्रश्न है, पदार्थ के मूल कण को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पदार्थ के मूल कण को परमाणु कहा जाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर पाए जाने वाले क्षारीय तत्व धातु निम्नलिखित में कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से अधिक, कैल्शियम भी है, रेडियम भी है, मैग्नीशियम और बेरिलियम भी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक से अधिक। अगला प्रश्न है, पेट्रोल तथा डीजल के अधूरे जलने से उत्पन्न होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कार्बन मोनोऑक्साइड, यह जहरीली गैस है तो यह उत्पन्न होती है। अगला प्रश्न है, एक घोल का पीएच तीन से छह बदलता है, इसमें H plus ion की सांद्रता की स्थिति होगी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एक हजार गुना कम हो जाएगी। अगला प्रश्न है, कैल्शियम की खोज निम्न में से किस वैज्ञानिक द्वारा किया गया था? तो देख लेते हैं, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। कैल्शियम की खोज किसने की थी? तो हैम्फ्री डेवी ने कैल्शियम की खोज की थी अठारह सौ आठ ईस्वी में। अगला प्रश्न है, ग्रीन हाउस गैस का घटक, घटक होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। Green house gas carbon dioxide, nitro, nitrous oxide, methane और जलवाष्प भी होता है। अगला प्रश्न है, जिस संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान का अधिनियम किया गया उसका सदस्य निम्न में से कौन थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी विभिन्न प्रांतों की विधानसभा द्वारा निर्वाचित सदस्य। जो ये संविधान सभा था इसमें कितने सदस्य थे? तो तीन सौ नवासी सदस्य थे। दो सौ छियानवे जो है ये, ये कहां से आए थे? प्रांतों से, और तिरानवे जो है ये कहां से आए थे? देसी रियासतों से। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश का अलिखित संविधान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ब्रिटेन का संविधान जो है अलिखित है। अगर पूछा जाए पहला लिखित संविधान किसका है तो you, USA यानी अमेरिका का, और सब सबसे बड़ा लिखित संविधान किसका है? तो भारत का। सबसे बड़ा जो है लिखित संविधान किसका है? तो भारत का है। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में किस प्रकार के न्याय की बात नहीं कही गई है? यानी कि इसमें वो नहीं पूछा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए लोकतांत्रिक।
सामाजिक की बात की गई है, आर्थिक की बात की गई है और राजनीतिक की बात की है, तीन न्याय की बात की गई है। अगला प्रश्न है, भारत में किस प्रकार का संघवाद देखा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, संघ बनाकर राज्यों का गठन करना। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन निजी स्वतंत्रता का एक आधार है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बंदी प्रत्यक्षीकरण। और बंदी प्रत्यक्षीकरण क्या है? तो ये जो सुप्रीम कोर्ट जो है रिट जारी करती है, ये रिट कितने प्रकार की होती है? पांच प्रकार की होती है। इसे जारी कौन करता है? इसे सुप्रीम कोर्ट भी जारी करता है, हाई कोर्ट भी जारी करता है। और जो सुप्रीम कोर्ट जारी करता है किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 32 के तहत। और जो हाई कोर्ट जारी करता है किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 226 के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में आपात उपबंध डैश से लिए गए हैं। तो कहां से लिए गए हैं आपात उपबंध? इसका right answer option option B, Bharat शासन भारत सरकार अधिनियम 1935 से लिया गया है आपात उपबंध। बात करें अगर आपात उपबंध संविधान के किस आर्टिकल में है तो आर्टिकल तीन सौ बावन से लेकर आर्टिकल 360 तक इसका उल्लेख है। ठीक है, अब ब्रिटेन से क्या लिया गया है? तो संसदीय शासन प्रणाली जो है ब्रिटेन से लिया गया है और वहां से एकल नागरिकता भी ली गई है। आयरिश संविधान की बात करें तो यहाँ से राज्य के नीति निषेध तत्व लिए गए हैं। जापानी संविधान से क्या लिया गया है? तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया लिया गया है यहाँ से। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किस अभिव्यक्ति का प्रयोग नहीं किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, संघी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा संविधान संशोधन अधिनियम मिनी संविधान माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में आया था, इसे मिनी संविधान कहा जाता है और इसी के तहत मूल कर्तव्य को भी जोड़ा गया था। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि सभी लोग लोगों को देश का कानून बराबर सुरक्षा प्रदान करेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, विधि के समान समानता की बात की गई है। किसमें? समानता का अधिकार। समानता का अधिकार की बात करें तो किस आर्टिकल से किस आर्टिकल तहत? चौदह से अठारह तक इसका उल्लेख मिलता है। अगला प्रश्न है, अभियुक्त को नमूना हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य करना क्या माना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार का उल्लंघन। अगला प्रश्न है, विधि का शासन की संकल्पना किस देश की संवैधानिक प्रणाली की एक विशेष विशिष्टता है? यानी कहां से कहां की है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ब्रिटेन। अगला प्रश्न है, बिहार में सबसे कम समय के लिए राष्ट्रपति शासन निम्नलिखित में से किस वर्ष लगा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ पंचानवे, यानी कि मात्र पांच दिन के लिए जो है राष्ट्रपति शासन लगा था। राष्ट्रपति शासन का उल्लेख संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो आर्टिकल तीन सौ छप्पन में इसका उल्लेख मिलता है। और अब तक बिहार में आठ बार जो है राष्ट्रपति शासन लग चुका है। अगला प्रश्न है, भारत का उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंतीस वर्ष। राष्ट्रपति के लिए भी पैंतीस वर्ष और राज्यपाल के लिए भी पैंतीस वर्ष होनी चाहिए। और लोकसभा के लिए कितनी होनी चाहिए? तो पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। अगला प्रश्न है, भार, भारत के संसद की वित्तीय समितियां निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लोक ले, लोक लेखा होगी समिति, प्राकलन समिति, लोक उपक्रम, यानी तीनों सही हो जाएगा इसका। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। पूछा जाता है सबसे बड़ी बड़ी समिति कौन सी है? तो प्राकलन समिति जो होती है सबसे बड़ी होती है, इसमें तीन सदस्य होते हैं, ठीक है। और इसमें ध्यान रखिए इसमें सिर्फ लोकसभा के ही सदस्य होते हैं और इन सब में लोकसभा और राज्यसभा के दोनों होते हैं, लेकिन प्राकलन समिति में सिर्फ लोकसभा के होते हैं और ये सबसे बड़ी समिति होती है, इसमें तीस सदस्य होते हैं। अगला प्रश्न है, लोकसभा आयोजित करने के लिए अपेक्षित गणपूर्ति गणपूर्ति यानी कोरम यानी कितना न्यूनतम संख्या कितनी होनी चाहिए? तो एक बटे दस। अगला प्रश्न है, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण की स्थापना निम्नलिखित में से कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन बी उन्नीस अठारह सौ नब्बे में भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण की स्थापना की गई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है। अगला प्रश्न है, हीराकुंड बांध परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महानदी पर है। और कहाँ पे है ये? उड़ीसा राज्य में है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा, जो हीराकुंड बांध है ये कहाँ पे है? तो उड़ीसा। अगला प्रश्न है, उकाई परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर बनाई गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ताप्ती नदी पर है। और ये उकाई परियोजना कहाँ पे है? तो गुजरात राज्य में है। आप इसको ध्यान रखिएगा, किस राज्य में? तो गुजरात राज्य में है। और ये जो ताप्ती नदी है ये पश्चिम की ओर बहती है, आप इसको ध्यान रखिएगा, अरब सागर में गिरती है। नर्मदा और ताप्ती जो दोनों नदियां ये पश्चिम की ओर बहती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मक्का की खेती के लिए औसतन कितने तापमान की आवश्यकता होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 21 डिग्री से 27 डिग्री सेल्सियस तक। अगला प्रश्न है, उष्ण कटिबंधीय घास के मैदान निम्नलिखित में से किस क्षेत्रों में पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त में से एक से अधिक। यह कर्नाटक में भी पाई जाती है, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी पाई जाती है। अगला प्रश्न है, पीट मृदा से के संबंधित कथनों पर विचार करें। तो पहला कह रहा है यह उन क्षेत्रों में पाया जाता है जहां पानी की मात्रा अधिक होती है, ये सही है। केरल में यह मृदा पाई जाती है, ये भी सही है। यह मिट्टी मिट्टी गेहूं की खेती के लिए उपयोगी मानी जाती है, तो गलत है, गेहूं के लिए नहीं मानी जाती है, तो चावल के लिए यह उपयोगी मानी जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन यमुना नदी की सहायक नदी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त में से एक से अधिक। ध्यान रखिए, यमुना की सहायक नदी चंबल भी है, बेतवा भी है और केन भी है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मैकमोहन रेखा चीन और भारत के किस राज्य के, के बीच में है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अरुणाचल प्रदेश। तो मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में है। और बात करें रेडक्लिफ रेखा की तो भारत और पाकिस्तान के बीच में है। और डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के बीच में है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत का उत्तर से दक्षिण विस्तार कितना है? उत्तर से दक्षिण पूछा है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। और पूछे पूरब से पश्चिम कितना है तो, तो उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर।
अगला प्रश्न है, क्षारीय मृदा का पीएच निम्नलिखित में से कौन सा होता है? ध्यान रखिएगा, जो पीएच होता है वो सात होता है तो क्या होता है? उदासीन। अगर सात से कम जो होता है तो अम्लीय होता है और सात से अधिक होता है तो क्षारीय होता है। यहाँ बात करते हैं क्षारीय की, तो क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारत के समस्त स्थल भाग में कितने प्रतिशत भाग में जलोढ़ मृदा पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। कितने परसेंट भाग में पाई जाती है? तो चालीस परसेंट भाग में पाई जाती है जलोढ़ मृदा। अगला प्रश्न है, पीली, लाल और पीली मृदा में निम्नलिखित में से किस जैव पदार्थ की मात्रा की कमी पाई जाती है? यानी लाल और पीली मृदा में निम्नलिखित में से किस जैव पदार्थ की कमी पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है, फास्फोरस की भी पाई जाती है और ह्यूमस की पाई जाती है। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। इसमें किसकी अधिकता होती है? तो लोहा और एल्युमिनियम की अधिकता होती है इसमें। अगला प्रश्न है, जब भूमध्य रेखा को दक्षिण पूर्व व्यापारिक पवन पार करती है तो उसे भारत में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दक्षिण पश्चिम मानसून। और इसी दक्षिण पश्चिम मानसून से भारत में सर्वाधिक वर्षा होती है। अगला प्रश्न है, भारतीय जलवायु के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो पहला कह रहा है भारत का दक्षिण भाग शीतोष्ण कटिबंधीय है, गलत है। भारत का उत्तरी भाग उष्ण कटिबंधीय है, यह भी गलत है। जनवरी माह के दौरान भारत में जेट स्ट्रीम की स्थिति देखी जाती है, तो यह सही हो जाएगा। तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न कह रहा है, रबी की फसल, रबी की फसल के उत्पादन से संबंधित दिए गए कथन, कथनों पर विचार करें। पहला कह रहा है, गेहूं के उत्पादन के लिए वार्षिक वर्षा लगभग 50 से 75 सेंटीमीटर की जरूरत होती है, तो सही हो जाएगा। गेहूं की बुआई करते वक्त 10 डिग्री सेल्सियस तक, कटाई करते वक्त 20 डिग्री सेल्सियस से 25 डिग्री तापमान की आवश्यकता होती है, ये भी सही है। हरित क्रांति के पश्चात गेहूं के उत्पादन में तथा उत्पादकता में वृद्धि दर्ज की है, तो ये भी सही है। कल्याण, सोना, हंसा, अर्जुन आदि गेहूं की प्रमुख किस्में हैं, तो गलत हो जाएगा। ये जो हंसा है, ये हंसा जो है चावल की किस्म है, आप इसको ध्यान रखिए, हंसा चावल की किस्म है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? एक, दो और तीन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों।